हलो एस्टूडेन वेलकम टू माई चानल गयापन एकेडमी तो आज के इस वीडियो में हम पार्ट अप स्पीच के आठ भेदो को एक एक करके एनलाइसिस करने वाले हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले हम बताना चाहेंगे कि अगर आप मेरे वीडियो पर नए हैं तो सब्सक्राइब किजिएगा अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरू किजिएगा तो चलिए शुरू करते हैं तो यहां हम पार्ट अप स्पीच के आठ भेद को लिख दिये हैं और हम इसको एक एक करके समझेंगे तो चलिए सबसे पहले हम लोग नाउन को समझते हैं कि नाउन क्या होता है आश्टुरेंट नाउन आप पढ़े हैं ना कि नाउन इस दा नेम और परसन प्लेस थिंग्स फिलिंग और आइडिया मैं उस डिफिनेशन की बात नहीं कर रहा हूँ चलिए नाउन को हम सबसे आसान भासा में आपको समझा देना चाहता हूँ कि नाउन हर वो चीज़ जो आपके सामने दिखाई पढ़ रहा हो हर वो चीज़ जो आपके इर्द गिर्द में दिखाई दे रहा हो उसे हम नाउन करते हैं ठीक है यानि किसी भी नाम को हम नाउन कहते हैं तो यहां नाउन किलियर हो गया अब हम बात करेंगे कि तो सर पुरो नाउन क्या है तो एस पुरो नाउन हम उसे कहते हैं जो किसी नाउन के बदले पर युक्त किया जाता है यानि कि किसी नाउन के बदले में जिस वर्ड का इस्तमाल क जाता है जैसे क्या हमको काना है कि चाफिसे जगह पर हम राम ही का पर कर आखर कर naрок कर रहा है ऒथा है जिस नाम के जगह पर रहता है कि ईक अच्छा लड़काılar कि यह क्या हो जाएगा हम बता सकते हैं कि नाउन के बदले में जिस वर्ड का इस्तमाल किया जाता है उसे प्रोनाउन का आता है ऊपियो देखिए एस उसे हम क्या कहते हैं एडजेक्टिव कहते हैं ञाँन और प्रोनाउन की विसेस्ता बताएगा तो उसे हम क्या कहते हैं एडजेक्टिव कहते हैं वर्ड नाउन और प्रनाउन की विसेस्ता को बता है उसे हम एड्जेक्टिव करते हैं विसेस्ता क्या होती है जिसे कि राम एक अच्छा लड़का है तो अच्छा लड़का है या अच्छा क्या कर रहा है अच्छा वर्ड यह क्या व्यक्त कर रहा है कि राम एक अच्छा लड बर्ड़का अगर हम उसम्वाइडी को बता रहे तो उसका हम एड्जेक्टिव के अंतरगत रखेंगे जैसे गूड हो गया यह तो यह क्या हो जाएगा यह अप्रनावन की विस्यस्ता बूता उसे हम एड्जेक्टिव करने की तो देखेए यह जितना भी खेल है SAB नावन और और पुर्णाउन से रिलेटेड है अब देखिए फिर हम नाउन और पुर्णाउन की और चलते हैं देखिए नाउन और पुर्णाउन अपने रोजमर्रा की जिन्दगी में जो कुछ भी करनामा करता है यानि जो कुछ भी किरिया करता है जो कुछ भी काम करता है वो काम करने क जो किरिया होती है ना उसे हम वर्व के अंतरगत रखते हैं जैसे कि राम जा रहा है राम पढ़ रहा है राम लिख रहा है राम सो रहा है राम उठ रहा है राम दोड़ रहा है यह सब क्या कर रहा है दोड़ना उठना बैठना चलना फिर उसके बाद से पढ़ाई करना या फि से राम अगर जा रहा है ठीक है ना तो क्या हो जाएगा भर्व हो जाएगा ठीक है ना आ रहा है तो क्या हो जाएगा कम हो जाएगा यानि कि जाना आना गो मतलब जाना कम मतलब आना यह जाना और आना यह जो जाने और आने कि जो किरिया हो रहे हैं यह काम है तो यह हम भर्व के अंतरगत रखेंगे एस्टुएन्ट तो यहाँ clear हो गया ना कि जो noun और पुर्णाउन जो अपने रोजमर्रा के जिंदगी में जो कुछ काम करते हैं जो कुछ भी किरिया करते हैं, उस काम को हम भर्व के अंतरगत रखते हैं यहां किलियर हो गया अब हम बात करने वाले हैं एड़ भर्व की देखिए फिर हम चलेंगे कहां नाउन और पुर्णाउन और एडजेक्टिव को भी पकड़ेंगे इसमें देखिए यहां नाउन है और पुर्णाउन है तो राम और ही यानि नाउन और पुर्णाउन की विश विस्यस्ता को कौन बता रहा है एड्जेक्टिव बता रहा है यानि कि राम एक अच्छा लड़का है वह एक अच्छा लड़का है यहां आपको किलियर हो गया कि एड्जेक्टिव का काम है नाउन और प्रनाउन की विस्यस्ता को बताना लेकिन इसी विस्यस्ता को बिल्कुल एसपस्ट करना और एसपस्ट करना एडवर्ब का काम है जैसे कि राम एक अच्छा लड़का है राम एक बुरा लड़का है यानि कि उसको और एसपस्ट दिखाना कि वाका ही वो बहुत अच्छे ढ़ंग से बेवहार करता है इसलिए वो अच्छा है ठीक है वो बहुत ही बुरे तरीके से बेवहार करता है, इसलिए वो बुरा लड़का है, तो बुरे तरीके से बेवहार करना, इसलिए वो बुरा लड़का है, यानि कि आप दो सब्द को एसपस्ट कर रहा है, क्या? बुरे तरीके से बेवहार कर रहा है, इसलिए वो बुरा लड़क तो जो बूरे तरीके से बेवहार करना मतलब आप इस पर्च दिखा रहा है कि देखिए वो कितना बूरा तरीका से काम कर रहा है या कितने बूरे तरीके से बेवहार करना यह कौन इंडिकेट करता है एड़वर्ब वह अच्छे धंग से बेवहार कर रहा है तो यह अच्छे हो जाएगा यानि जो बूरी तरीके से ब्राकत में यह पुरा है तो यह ऑच्छा कि विस्यस्ता को तो बताता है लेकिन उसको और इस पर्ष्ट करने के लिए जिस वर्ड का पर्यूंग किया जाता है उसे हम एड्जेक्टिव वर्ड का और उसको और इस पर्ष्ट दिखाने के लिए जिस वर्ड का इस्तमाल किया जाता है उसे हम एड्भार्व के अंतरगात है किलियर हो गया चलिए तो यहाँ भर भी किलियर होग सब्सक्राइब हम्द बात करने वाले हैं पुरी पोजी संकी किसे करते हैं यहाँ जगा यहाँ देखिए हम बढ़े किसी भी पोजी उसे हम से पिरी पोजीशन के अंदर कत रखते हैं जैसे, फिर आकए हम यहा नाउन और पूर्णाओं के जगाँ पर, यानि कि नाउन मलुजे कि फकुरुण पूरुण पूर्ण यह तूटल क्या हो गए यह तूटल नाउन हो गए है यह प्रणावन के पहले जिस वर्ड का परियोग किया जाता है ठीक है ना तो उसे हम प्रिपोजीशन के अंतर गात रखते हैं जैसे कि मैं इस टॉपिक पर बोला हूं तो टॉपिक पर बोलना यानि कि किसी टॉपिक पर बात करना यानि कि यह जो पर है यानि किसी टॉपिक प टॉपिक तो यह टॉपिक तो है लेकिन इस टॉपिक पर तो जो आउन वर्ड है जो आउन वर्ड है यह क्या हो जाएगा प्रिपोजिशन यह कोई काम करने के लिए तो आप जा रहा है लेकिन उस किसी पोजीशन को तो बनाने के लिए जा रहा है अपने आपको किसी टॉपिक कर लिए पर बनारे किसी जगह पर रंदने के लिए आ पो जी सँ बता रहे हैं ठीकथ तो जिस पूजी संगे पढले इस इस्तिमाल के जयता है उसे हम प्रिपोजी संग रखते जैसे कि अगर predictive टॉक्त डिय attमनर एच सी ए ठीस सीवान में हूँ तो आयम आज सीवा गर खाला जाएगा प्री पोजी वो जायेगा हमको बुलना है के ऑन यू ये आप पर हुआ इस अप टू यू तो अप k एगा और आप चै अओ ऋप्छेट अन चऑन यीन रि例ख को जाएगा ये टोटल करी डिल चान के अंदर थन आथर यान तोने जिस वर्ड के पहले जिस जगह यानांने नाउन के पहले से हम प्रेपोजीस्थू. रहता है यहां की लिफ हुद्धन अब बात करने वाल है यह प्रेपोजीसरा खटम होगया अब हम बात करने वाने हैं कंजक्षन की तो देखिए कंजक्षन की से कहते हैं आप मैथमेटिक्स में जोड पढ़े होंगे जोड जिसको इंगलिस में कहते हैं और इसको इस तरीका से एसाइन किया जाता है यानि जोड का काम क्या होता है दो शब्दों दो समुहों या दो या दो से अधिक नंबरों को एक साथ जोडना यानि दो समुहों या दो शब्दों को जोडने का जो काम करता है उसे हम जोड करते हैं उसी तरीका से कंजक्शन इस जिस्ट लाइक के एड ठीक है ना मैथमेटिक्स की भासा में हम आपको समझा दे रहे हैं यानि कंजक्शन के काम है किसी दो वर्ड और दो वाक्यांसों को एक साथ जोड़कर और उसे लंबा करना या उस बात को पूर्य करना अब कैसे होगा जैसे कि I am good and you यानि कि अगर हमको example दोना होगा I am good and you ठीक है न यहां एंड क्या कर रहा है इस वाक्यों को पूरा करने में सहायता कर रहा है यानि कि I am good मैं अच्छा हूं यू तो अगर हम कहेंगे I am good यू तो अच्छा नहीं न लगएगा तो इस वाक्यों को पूरा करने के लिए एंड क्या कर रहा है सहायता कर रहा है तो एंड क्या कर रहा है कंजक्शन का काम कर रहा है यानि कंजक्शन एक कनेक्टर का काम करता है इसको हम दूसरी भास हम कनेक्टर भी कह सकते हैं यानि जोडने का काम कर रहा है तो कंजक्शन क्या कर रहा है कनेक्टर का काम कर रहा है यह से इफ, बट, एंड, यह क्या हो जाएगा, कंजट्सन हो जाएगा, I am right, and you, you are right, and he, ठाप है, तो क्या होगा, तुम तो सही हो, और वो, गलत है, यो सही है, तो जिस वाक्यों को पूरा करने के लिए, जिस वर्ड का इस्तमाल किया जाता है, और जिस वाक्यों और सब्दो को जोड़ने के लिए जिस word का इस्तमाल किया जाता है याद कर लिजी गा उसे हम conjunction करते हैं और इसे conjunction के अंधर करते है अब बात करते हैं interjection की यह तो अंत है और कहा जाता है अंत भला अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हैं उस भावनाओं को हम इंटरजेक्शन के अंदर गता रखते ह। जैसे की वाह क्या बाध है, बहुत अच्छा बहुत शंधार ben कि तुमने तो क्या हो जाएगा जो यह वर्ड लगाते हैं यह क्या हो जाएगा इंटर जैक्षन के अंदर का जाएगा तो यहां आपको पार्ट सपिस्पिच के आठो भेत को आप अच्छे ठंग से समझ लिए और नहीं समझेंगे तो एक और option में दे रहा हूं जिससे मुझे आशा ही नहीं वरना पुर्ण विश्वास है कि आपको उस वाक्य के तहट आपको part of speech के आठो भेद पूरी हमेशा हमेशा के लिए याद रहा जाएगी तो चलिए उस sentence को लिखते हैं कि वह sentence कौन सा है तो सबसे पहले हम इसको मीटाएंगे ना वह सेंटेंस क्या है देखिए लिखेंगे वेल तो यहां हम एक वाक्य को लिखे हैं जिससे part of speech parts of speech के आठो भेद अगर पहले जो हम समझा है उससे नहीं किलियर हुआ होगा तो मुझे लगता है कि यहां से लेकर कि यहां तक के वाक्यों के बीच part of speech के अलग अलग नाम जब हम देने लगेंगे कि नाउन यहां कहां है प्रोनाउन कहां है अड्जेक्टिव भार बेट भार प्रोजीशन इंटर्जेक्शन इसमें कहां कहां है तो मुझे लग रहा है कि आपको मने हमेशा हमेशा के लिए यह दिमाग में पूरी तरीका से हो जाएगी तो चलिए हम इसकी पहचान कराते हैं आपको कि कहां नाउन और कहां पर नावन है देखिए यह हमारे चानल का नाम तो आप तो जानते हैं कि नावन उसको करते हैं जो किसी नाम ब्यक्ति या किसी जानवर की नाम को हम लोग यह कहते हैं का यह हमारे चानल का नाम है तो यह क्या हो जैगा यह नावन हो जाएगा यह हमरे चानल कनाम है तो यहाना मील गया ने नावने जिंट, एक ठीक है और वेलकम, तो welcome की और हम आभी नहीं लेकर चलेंगे सबसे पर्णावन की बात करेंगे पिर्णावन इधर कहा है ञां पुर्णावन किया है यानि जो नावन की बदले में परियुक किया जाता है तो यह क्या है यह एक बहुत ही अच्छा प्लेट फार्म है ठीक है तो意ट क्या अब को से लिए हुआ जाए यह अगा आका algorithm हो जाएगा है कि लिए ठीक है यह यापका थी मुझे पॉर्यूक्त किया जाता है के बंशलन के अब बात करेंगे लंपन तो पॉर्णावन के बात करेंगे अध्यक्तिभ की आठ्छे चैस्त को बताता है यह papain ग्यापन एकेडमी के ठीक है ना बारे में उसके क्वालिटी के बारे में जो बताएगा वो क्या है वो एड्जेक्टिव हो जाएगा तो यह क्या है ग्यापन एकेडमी और या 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 एक अच्छा प्लेटफार्म है तो यह गूड क्या हो जाएगा यह गूड यहां आ जा अच्छा प्लेटफर्म है तो यह गुड क्या हो जाएगा आपका एडजेक्टिव हो गया अब हम भर्व की बात करेंगे कि तो भर्व कहां है तो देखिए यह एक अच्छा प्लेटफर्म है तयारी करने के लिए तो तयारी करना क्या है यानि किरिया करना यानि काम करना तो काम करने की किरिया क्या करते हैं भर्व करते हैं तो तयारी करने के लिए क्या है यह अच्छा प्लेटफर्म है तो प्रिपियर क्या हो जाएगा यह भर्व हो ठीक है यहां के लिए अब बात करने वाले हैं की नावन पुर्णावन-चय भार्व अब बात करें कि यह रटाता है बट उस पर बहुत ज़यादा के साथ निरंतर हैं तब आप बहुत ही अच्छा आप कर पाएंगे तो जिस अच्छाई को और इस पश्ट किया जाता है जिस तरीके से उस वर्ड को हम क्या करते हैं कि एडवर्ब करते हैं तो देखिए यहां बोले था ना एडवर्ड की पाचान करने के एक और तरीका है जिस वर्ड के मनें जिस एडजेक्टिव वर्ड में एलवाई आए उसे हम एडवर्ब करते हैं तो यहां देखिए देख रहा है ना यह एडजेक्टिव वर्ड के लास् तो किलियर हो गया ना कि noun pronoun adjective verb verb ठीक है यानि एक दो तीन चार पांच किलियर हो गए और बचा तीन यानि की आधबर अब बात करेंगे प्रिपोजीशन कहा है तो देखिए प्रिपोजीशन किसे कहते हैं जो किसी पोजीशन के पहले लगता है यानि कि टो हो गया थो अधे सज़क denna यह लिए किस के लिए टेस के लिए लिए ठीक रीफिभम को घई डेट्व प्रिपोजीशन हो गया है ठीक है न यहां हम लिखेंगे ठीक है ना प्रिपोजीशन प्रिपोजीशन अब बात आती है प्रिपोजीशन के बाद कंजक्शन की यानि कंजक्शन मींस कनेक्टर जो आइड का काम करता है दो सब्दों और समुख को जोड़ने का काम करता है जो दो नमबरों को एक साथ जोड़ने का काम करता है जो दो वाक्यों को जोड़ने का काम करता है ठीक है ना तो जोड़ने का काम कौन कर रहा है यह प्रिपियर फोर्ट एक्जाम इफ यू स्टेडी कंटिनियूस निया इफ बोले था ना इफ बट एंड यह सब क्य है लिए कि कभी भी किसी कि कि आने की खूशी में वह किया जाता है यह जाने के समय में दुख जो पर्रकट किया जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं उस से वड मुझे गोलोग इंटरजेक्शन के है इंटरजेक्षिन के अंदर है तो देखिए वेलकम है यहां तो मुझे लग रहा है कि आपको पूरी तरीका से से क्लियर हो गया यानि देखिए अब मैं ब्लैक से लिख जाता हूं देखिए नाउन प्रोनाउन भार एड़ार ट्री पोजीशन कंजक्शन इंटर्जेक्शन टोटल हो गया ना किलियर यानि इस सेंटेंस के तहत पार्ट्स अफ इसपीच के आठो भेद पूरे अच्छे ढंग से किलियर हो गया यानि वेलकम टू ग्यापन एकेडमी स्वागत है आपको ग्यापन एकेडमी इस अगुड प्लेटफॉर्म या एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है या बहुत अच्छा प या एक अच्छा प्लेटफॉर्म है तू प्रिपियर यानि तयारी करने के लिए फूर्द एक्जाम की इफ यू स्टेडी कंटिनियूज ली अगर यहां भी स्टेडी है ना स्टेडी क्या हो जाएगा अध्यन करना यह तो कामे ना कर रहा है तो यह भी भर्व हो जाएगा ठीक है ना तो छोड़िए इसका बार अब आएए कंटिनियूज ली ठीक है ना अगर आप निरंतर इस पर अध्यन कर रहा है तो इस चैनल पर निरंतर अध्यन करने वाले स्टुडेंट बेहतर एक्जाम की तयारी कर लेते हैं और बहुत अच्छा मार्ग्स ला लेते हैं त ना लग परकार होते हैं और कितने परकार होते हैं उस पर बात करेंगे पृर्णाउन की उस पर बात करेंगे फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपी के साथ तब तक के लिए जैहिन जय भारत